Arnold Schwarzenegger का नाम सुनते ही सबसे पहली चीज़ जो दिमाग में आती है वो एक वेल बिल्डेड, लीन और सिमेट्री फिजिक जो उन्होंने उस टाइम पे नेचुरली बनाई थी और जिसके कारण उन्हें आज भी बहुत लोग पसंद करते हैं और उस टाइम के तो वो सबसे फेवरेट एथलीट हुआ करते थे। Arnold Schwarzenegger की कोई भी सिंपल सी एक अगर आप इमेज देखें तो सबसे ज़्यादा जो लोग अट्रैक्ट होते थे उनकी बॉडी से वो थी उनकी well builded chest and well builded back muscles. बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने अपनी चेस्ट को ग्रो किया था, जिसकी वजह से पूरी की पूरी फिजिक में जो उनका जो चेस्ट पोर्शन था वो हर एक बॉडी बिल्डर से ऊपर दर्जे पे चले गए थे। उसके बाद हम जब Ronnie Coleman का नाम सुनते हैं तो Ronnie Coleman के नाम सुनने के बाद हमारे दिमाग में जो सबसे पहली चीज़ आती है वो आती है एक well builded every muscle group को बनाने वाला, बहुत ही बड़े साइज़ में बनाने वाला एक ऐसा बॉडी बिल्डर जिसने शायद बॉडी बिल्डिंग की दुनिया में हर एक पैमाने को बदल कर ही रख दिया। तो आज हम इन्हीं दोनों लेजेंड्स को कंपेयर करते हैं और देखते हैं कि इन दोनों में से who is the greatest of all time, इन दोनों में से बेस्ट कौन है जिसको हम ग्रेट मान सकते हैं, एक एक दूसरे से हल्का सा ऊपर हम मान सकते हैं। तो मेरा नाम है सुशांत किशोर और आपका स्वागत करता हूं मैं मेरे चैनल Fitness On sky में। इस वीडियो में हम जो बात करेंगे वो करेंगे Arnold Schwarzenegger और Ronnie Coleman में से कौन सा greatest of all time body builder रहा है हमारी बॉडी बिल्डिंग इंडस्ट्री में। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Arnold Schwarzenegger की। Arnold Schwarzenegger जो अपने टाइम के सबसे चहीते बॉडी बिल्डर थे और आज की डेट में भी बहुत सारे यंग बॉडी बिल्डर्स और जो प्रोफेशनल एथलीट बॉडी बिल्डर्स हैं उनके भी फेवरेट हैं। उनका जो मेन एक अलग से उनका स्पेशल जो टर्म बना वो 1970 में बना, जब वो यंगेस्ट मिस्टर ओलंपिया बने, जो आज तक अनडिफिटेबल रिकॉर्ड है कि आज तक 23 की एज में मिस्टर ओलंपिया का जो ओवरऑल टाइटल है वो किसी ने नहीं जीता था और Arnold Schwarzenegger ने वो टाइटल सर्जियो ओलिवा को उस टाइम के जो लेजेंडरी बॉडी बिल्डर थे उन्हें हराकर वो टाइटल जीता था इन 1970, जब उनकी एज 23 थी। उस टाइम पे उन्होंने जब सर्जियो ओलिवा को बीट किया उसके बाद से शायद उन्हें बीट करने वाला उस टाइम पे कोई भी एथलीट नहीं था। उसके बाद उन्होंने लगातार छः सालों तक ये टाइटल अपने नाम रखा, 1970 से लेकर 1975 तक। 1975 में उन्होंने उस कंपटीशन को छोड़ दिया क्योंकि उसके बाद उन्हें मूवीज़ वगैरह के ऑफर्स मिलने लगे जिसमें उनका ज़्यादा इंटरेस्ट था और ज़्यादा आगे जाने की सोच थी, तो उन्होंने वो कंपटीशन वहाँ छोड़ दिया। उसके बाद वो मूवीज़ की तरफ चले गए। पहली थिंग कि वो यंगेस्ट मिस्टर ओलंपिया एवर है वो आज तक के लिए, इसीलिए वो उनका एक प्लस पॉइंट यही था कि वो सबसे यंग एज में उस टाइम पे बने थे, जिस वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा फेम मिली। उसके बाद वो एक ऐसे नेचुरल एथलीट आप कह सकते हैं उस टाइम के, जिन्होंने अपने आप का जो इतना बड़ा साइज शो किया था, जो विदाउट स्टेरॉइड उस टाइम पे लोगों को इम्पॉसिबल लगता था। मैं ये नहीं कह रहा कि Arnold Schwarzenegger पूरी तरीके से नेचुरल थे, वो नेचुरल थे बट उनके बॉडी में बहुत कम परसेंटेज में स्टेरॉइड वो यूज़ किया करते थे, वो भी सिर्फ उस टाइम के लिए जब उन्हें कॉन्टेस्ट प्रेप करना होता था। उनका ये कहना था कि वो स्टेरॉइड्स मसल बिल्डिंग के लिए यूज़ नहीं करते हैं, वो स्टेरॉइड का यूज़ करते हैं सिर्फ और सिर्फ मसल मेंटेनेंस को ले के लिए। वो स्टेरॉइड के यूज़ को टिश्यू बिल्डिंग बोला करते थे अपनी लैंग्वेज में कि मैं स्टेरॉइड का यूज़ सिर्फ और सिर्फ कॉन्टेस्ट प्रेप के लिए अपनी कंडीशनिंग को और बेहतर बनाने के लिए यूज़ करता हूँ, उसके अलावा वो बिल्कुल भी स्टेरॉइड का यूज़ नहीं करते थे। उस टाइम पे उनका जो स्टार्टिंग हुई थी वो हुई थी 1965 में, जब उन्होंने जूनियर मिस्टर यूरोप जर्मनी में जो कंपटीशन हुआ था 1965 में, वो उन्होंने फर्स्ट जीता था, फर्स्ट आए थे उस रैंक में। उसके बाद से उन्होंने लगातार यूरोप में होने वाले ओवरऑल टाइटल्स को लगातार वो फर्स्ट ही जीतते आए। फिर उन्होंने जब पहली बार 1968 में और 1969 में आईएफबीबी के मिस्टर यूनिवर्स और मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन को खेला तो उसमें वो दोनों टाइम ही सेकंड आए। जब उन्होंने मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन 1969 में डेब्यू किया तो वो सर्जियो ओलिवा से जीते। वो एक लौते ऐसे एथलीट है जो अपने फर्स्ट ही मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन में हारे थे सर्जियो ओलिवा से। उसके बाद वो आज तक कभी भी हारे नहीं, उन्होंने रिटायरमेंट ही ली, वो लगातार ही जीतते चले आए। 1970 में उन्होंने पहला मिस्टर ओलंपिया टाइटल अपना जीता और 1980 में अपना लास्ट सेवन्थ मिस्टर ओलंपिया। अगर उनकी फिजिक की बात करें तो ओवरऑल फिजिक, उनकी हाइट 6 फीट 2 इंचेस 188 सेंटीमीटर्स, बहुत अच्छी हाइट थी उनकी। कॉन्टेस्ट वेट में जो उनका वेट रहा करता था वो अप्रोक्सीमेटली 107 केजी या 235 एलबीएस रहा करता था। इन 1980 जब उन्होंने कमबैक किया था मिस्टर ओलंपिया में, उस टाइम पे वो सबसे ज़्यादा अपने लोवेस्ट बॉडी वेट और लोवेस्ट बॉडी स्टेज पे थे, जहां पर उनका बॉडी वेट 102 केजी था और उनका मसल मास भी बहुत कम था। वो अपनी लाइफ के जो पीक पे थे वो था उनका 1974 का ईयर, जिसमें उन्होंने मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन को जीता और उनका बॉडी वेट उस टाइम पे 110 केजी था, जो कि बहुत ही ज़्यादा होता है उस उस लेवल के एथलीट के लिए जो इतना मसल मास कैरी करते हुए बहुत ही अच्छी कंडीशनिंग और बहुत ही अच्छे तरीके से प्रेप करके आया हो। ऑफ सीजन जो उनका वेट रहा करता था वो भी सबसे बड़ी बात कि वो सबके फेवरेट इसलिए थे कि वो ऑफ सीजन में भी बिल्कुल ही ख़राब एथलीट नहीं बन जाया करते थे, उनकी बॉडी में कुछ ना कुछ अट्रैक्टिवनेस रहा करती थी। ऑफ सीजन जब भी वो रहा करते थे उनका बॉडी वेट 118 केजी टू 120 केजी के बीच ही रहा करता था। आजकल के बॉडी बिल्डर अगर आप देखते हैं तो वो जो कंडीशनिंग, जो बॉडी को वो स्टेज पे शो करते हैं, वो 3 महीने या दो महीने बाद भी वो सेम कंडीशनिंग या सेम बॉडी को नहीं रख पाते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा लेवल की गियर्स यूज़ करते हैं। तो इस वजह से भी Arnold Schwarzenegger बहुत लोगों की पसंद में थे। उनकी बॉडी मेजरमेंट की अगर हम बात करें तो उनकी चेस्ट 57 इंच, उस टाइम पे सबसे मैक्सिमम चेस्ट वाले वो एथलीट थे और, और उनकी बॉडी का सबसे प्लस पॉइंट ही चेस्ट था। सबसे वेल ग्रोथ होने वाला जो उनका मसल पार्ट था वो था चेस्ट। उसके बाद उनकी लीन वेस्ट 34 इंचेस, आर्म्स का साइज 22 इंचेस उस टाइम पे आई थिंक कि सबसे बड़ा था। उसके बाद जो हमारे लू फेरेगनो आए थे उनका साइज़ भी आर्म्स का उनसे थोड़ा बड़ा था। थाइस का साइज 28.5 इंचेस, काफ 20 इंचेस, मतलब पूरी की पूरी बॉडी ही सिमेट्री और एक नेचुरल बिल्ड फिजिक लगती थी, जिस वजह से लोग उन्हें पसंद करते थे, क्योंकि लोगों को ऐसा लगता था कि ऐसी ही फिजिक है जो आम आदमी भी बनाना चाहे और बना सकते हैं। उनके कुछ ग्रेट थिंग्स जो आज तक उनके पास हैं, उन्होंने सात बार मिस्टर ओलंपिया टाइटल जीता। जिस स्टेज पे जाने के लिए लोग परेशान होते हैं वो उस स्टेज को उन्होंने सात बार कॉन्करर किया। उसके बाद उन्होंने चार बार मिस्टर यूनिवर्स का टाइटल जीता। उन्होंने पहला डेब्यू जब 1968 में किया था वो उस डेब्यू में भी हारे थे, सेकंड सेकंड पोजीशन पे आए थे। उसके बाद 1969 पे भी वो सेकंड आए थे, लेकिन 1970 से जब उन्होंने जीतना स्टार्ट किया उसके बाद उन्हें हराने वाला कोई नहीं हुआ। Arnold Schwarzenegger उस टाइम पे पावर लिफ्टिंग कंपटीशन भी खेला करते थे। जो उनका पर्सनल रिकॉर्ड है वो उनका क्लीन का जो पर्सनल रिकॉर्ड है वो उनका 120 केजी, स्नैच का पर्सनल रिकॉर्ड 110 केजी, क्लीन एंड जर्क का जो उनका पर्सनल रिकॉर्ड है वो है 135 केजी। स्क्वाट्स उन्हें बहुत ही पसंद थी एक्सरसाइज, उनमें जो उनका पर्सनल हैवी वेस्ट हैवी वेट का जो रिकॉर्ड है वो है 247 केजीज। बेंच प्रेस जिसकी वजह से उनकी चेस्ट का ग्रोथ और चेस्ट की मसल आप देख सकते हैं कि कितने अच्छी तरीके से वेल बिल्ड थी, वो उनका जो अपना पर्सनल हैवी वेट रिकॉर्ड है वो है 240 केजीज। डेडलिफ्ट में उनका जो मैक्सिमम वन रैप मैक्स था वो था 320 केजी। तो हम कह सकते हैं कि वो ओवरऑल वेल बिल्डेड वेल तरीके से अपनी बॉडी को परफॉर्म करने के साथ साथ एनर्जेटिक और हैवी वेट को भी मारने के लिए अपनी बॉडी को बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर रखते थे। अगर आप बात करें हम रोनी कॉल Ronnie Coleman एक वन ऑफ द बेस्ट या फिर कह सकते हैं कि उनकी जैसी जेनेटिक्स बहुत ही कम बॉडी बिल्डर के पास होती है, क्योंकि वो एक वेल बिल्डेड और जेनेटिकली ब्लेस्ड बॉडी बिल्डर थे। लेकिन उनकी जो वर्क एथिक थी, जो उनकी मेहनत थी, उन्होंने उनके जो जेनेटिक्स गिफ्टेड थे उसको और ज़्यादा निखार के रख दिया, जिसकी वजह से वो वन ऑफ द लेजेंड्स में गिने जाते हैं और उन्होंने अपनी एक अलग ही पहचान बना ली। इन 1990 में उन्होंने उनका, उनका नाम सबसे पहले सामने आया जब उन्होंने मिस्टर टेक्सास में ओवरऑल फर्स्ट टाइटल जीता। 1991 में एनपीसी का वर्ल्ड अमेचर चैंपियनशिप जीता, फर्स्ट आए उसमें भी। फिर उसके बाद एनपीसी 1991 में नेशनल्स खेला जिसमें वो फोर्थ आए थे, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने हार नहीं मानी और वो लगातार खेलते कंपटीशन चलाया। उन्होंने 1990 से कंपटीशन जो खेलना स्टार्ट किया था वो 2007 तक वो खेलते रहे थे। 1992 में उन्होंने सबसे पहला मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन खेला जिसमें उन्होंने डेब्यू किया और कोई भी प्लेसिंग नहीं ले पाए, लेके आ पाए।
जब 1992 में उन्होंने मिस्टर ओलंपिया का कंपटीशन खेला था, उस साल जो कंपटीशन जीता गया था वो ली हैने ने जीता था और उस टाइम पे जो हमारे Ronnie Coleman थे उन्होंने कोई भी प्लेसिंग सिक्योर नहीं करी थी, जिसकी वजह से किसी को ऐसा नहीं लग रहा था कि आने वाले टाइम में वो एक ऐसा नाम बनेंगे या ऐसा एक रिकॉर्ड कायम करेंगे जिसके बाद से कोई उन्हें बीट नहीं कर पाएगा। 1992 में उन्होंने पहला ओलंपिया कंपटीशन जीता जिसमें नो प्लेसिंग थी, उनकी कोई भी प्लेसिंग नहीं थी। उसके बाद उन्होंने थोड़ा सा गैप लिया, उसके बाद वो 1994 में दोबारा मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन में आए, उसके बाद उनकी फिफ्टींथ रैंक आई। फिर उसके बाद 1995 में वो जब मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन में आए तब उनकी इलेवेंथ रैंकिंग थी। इस तरीके से खेलते खेलते अपनी बॉडी को विल वेल तरीके से ग्रो करते करते जब वो 1998 में आए, जो एरा डोरियन येट्स के जाने के बाद एरा स्टार्ट हुआ, उसके बाद उस एरा ऑफ बॉडी बिल्डिंग पे Ronnie Coleman ने ही राज किया। 1998 का जो मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन था उन्होंने वो कंपटीशन कॉन्करर किया, फर्स्ट आए। उसके बाद से लेकर 2005 तक वो अनबीटेबल रहे, लगातार आठ सालों तक वो फर्स्ट आए मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन उन्होंने लगातार आठ सालों तक अपने नाम किया। उसके बाद उन्हें बहुत सारी इंजरीज हो गई जिसकी वजह से 2006 में जब उन्होंने मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन खेला तो वो सेकंड प्लेसिंग ला पाए, वरना उनका वर्ल्ड रिकॉर्ड एक और बन जाता कि वो नाइन टाइम्स मिस्टर ओलंपिया होते। लेकिन अभी भी उनका वर्ल्ड रिकॉर्ड है जो एट टाइम मिस्टर ओलंपिया का है, जो उन्होंने इक्वल कर रखा है ली हैने के साथ में। ली हैने भी एट टाइम मिस्टर ओलंपिया हैं। उसके बाद 2007 में उन्होंने लास्ट अपना मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन खेला जिसमें उन्होंने फोर्थ प्लेसिंग सिक्योर करी। अगर हम उनकी बॉडी मेजरमेंट की बात कर ले तो उनकी हाइट 5 फीट्स 11 इंचेस 180 सेंटीमीटर। उनका बॉडी वेट की बात करें तो one of the heavy weight body builder कह सकते हैं हम अपने टाइम के एरा से लेकर आज तक के एरा में कि one of the heavy weight body builder वो थे। 140 केजी से प्लस वो हमेशा वो स्टेज पे आया करते थे। उनका आर्म साइज 24 इंचेस बहुत बड़ा, उस हाइट और उस उस बॉडी वेट के अकॉर्डिंग बहुत बड़ा आर्म साइज 28 इंचेस। चेस्ट उनकी आर्नोल्ड से भी एक इंच बड़ी थी 58 इंचेस। वेस्ट उनकी 36 इंचेस, थाइस 36 इंचेस, काफ 22 इंचेस। उनका जो पर्सनल रिकॉर्ड या वर्ल्ड रिकॉर्ड भी आप बोल सकते हैं कि उन्होंने सबसे heavy weight body builder body building में हैवी वेट जो सबसे ज़्यादा स्क्वाट का रिकॉर्ड है वो उन्हीं के नाम पे 800 पाउंड का। उसके बाद लेग प्रेस का जो सबसे हैवी वेट का रिकॉर्ड है वो भी उन्हीं के नाम है 2300 पाउंड्स का। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो Ronnie Coleman भी Arnold Schwarzenegger के बिल्कुल ही टक्कर के एथलीट थे। स्ट्रेंथ की बात अगर हम करें तो शायद इनके पास स्ट्रेंथ Arnold Schwarzenegger से थोड़ी ज़्यादा थी, थोड़े गियर्स भी ये ज़्यादा यूज़ करते थे Arnold Schwarzenegger से। Arnold Schwarzenegger एक कहा जाए तो 90 90% से भी प्लस परसेंट तक वो एक नेचुरल एथलीट थे। इस वजह से उनके पास उतनी स्ट्रेंथ नहीं थी जितना आ, जितना कि हमारे Ronnie Coleman के पास थी। Ronnie Coleman one of the best body builder थे अपने टाइम के एरा से लेकर के जिस एरा में अभी हम हैं उस एरा तक। कोई भी उनसे उनकी जो जेनेटिक्स, उनकी जो बॉडी टाइप है उसको बीट करने वाला बॉडी टाइप लेके अभी तक कोई भी नहीं आ पाया है। इसी वजह से शायद उन्होंने अपनी एक अलग पहचान बनाई अब इस पूरी बॉडी बिल्डिंग इंडस्ट्री में, और इसीलिए उन्हें the king of the body building industry कहा जाता है। अगर हम बात करें कि दोनों में से ग्रेटेस्ट कौन है, ग्रेटेस्ट की अगर हम बात करें तो पर्सनल जो ओपिनियन आप अगर सुनना चाहें तो यही है कि मेरे हिसाब से Ronnie Coleman ही greatest body builder of all time है। बहुत लोग कहेंगे कि ऐसा क्यों Arnold Schwarzenegger ग्रेटेस्ट है। Arnold Schwarzenegger को मैं लेजेंड ऑफ ऑल टाइम मान सकता हूं कि हाँ, उनको ही देख के Ronnie Coleman भी उन्हीं के फ़ैन थे, Ronnie Coleman भी उन्हीं को पसंद किया करते थे, लेकिन दोनों का एरा बिल्कुल अलग है। अगर दोनों का बॉडी टाइप आप देखें तो अगर Arnold Schwarzenegger को Ronnie Coleman के साथ खड़ा कर दिया जाए एक ही एरा में, तो Arnold Schwarzenegger किसी भी तरीके से रोनी को बीट नहीं कर सकते। Ronnie Coleman का muscle mass, every muscle group है a well build and round physique, जिसको कहते हैं ना कि एक फिजिक को बनाना लेकिन हर एक मसल ग्रुप को इक्वली बनाना। Arnold Schwarzenegger के पास कुछ ऐसे प्लस पॉइंट्स थे जिसकी वजह से वो अपने कंपटीशन जीतते चले आ रहे थे, क्योंकि उनकी चेस्ट, उनकी बैक और उस टाइम के उनकी जो पोजिंग स्टाइल थी जिस वजह से वो लगातार जीतते आ रहे थे। बट Ronnie Coleman का स्ट्रगल नाइनटीन नाइन्टीज़ से जो स्टार्ट हुआ, वहाँ से उन्होंने बहुत बार बहुत सारे ऐसे शोज़ थे जिसको उन्होंने फर्स्ट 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 रैंकिंग पे जीता, लेकिन नेक्स्ट टाइम जब वो शो में गए तो वो सेकंड या फोर्थ आए। फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी। 1992 में उनकी कोई भी पोजीशन नहीं आई, फिर 1995 में उनकी पोजीशन बहुत ही नीचे थी, 1994 में भी बहुत नीचे पोजीशन थी। फिर भी वो उस टाइम पे हार ना मानकर अपना पोटेंशियल हाई रखकर लगातार कम से कम 25 से 27 सालों तक उन्होंने अपनी बॉडी बिल्डिंग जो करियर था उसको कैरी ऑन रखा और अच्छे तरीके से फिजिक को बिल्ड किया, जिसकी वजह से वो 8 टाइम मिस्टर ओलंपिया बन सके, जिसकी वजह से उनको बहुत सारी इंजरी भी हुई, लेकिन फिर भी उन्होंने जो उनके मन में था कि वो 8 टाइम मिस्टर ओलंपिया बने और उस रिकॉर्ड को लेवल बिल्कुल इक्वल करें, वो उन्होंने बिल्कुल अचीव किया, जिसकी वजह से शायद मैं उन्हें greatest of all time body builder कह सकता हूँ। Arnold Schwarzenegger legend of all time बिल्कुल थे। Arnold Schwarzenegger अगर लगातार उस टाइम पे खेल रहे होते, क्योंकि 1975 में जब लू फेरिग्नो ने भी बॉडी बिल्डिंग का जो मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन था उसमें खेलना छोड़ दिया, उसके बाद से बॉडी बिल्डिंग थोड़ी सी गिरती चली गई, क्योंकि उसके बाद फ्रैंको कोलम्बो या फिर हमारे फ्रैंक जेन, इन्होंने ये कंपटीशन जीता, समीर बनूट, इन्होंने ये कंपटीशन जीते, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा बॉडी बिल्डिंग में एक डाउन फेस आया। 1992 में जब ली हैने आए, उसके बाद बॉडी बिल्डिंग की जो इंडस्ट्री थी वो थोड़ी सी पीक पे चढ़नी स्टार्ट हुई। लेकिन अगर Arnold Schwarzenegger तब तक खेलते रहते, अगर वो मूवीज़ की तरफ नहीं जाते, तो शायद वो 10 या 10 या 12 टाइम्स भी मिस्टर ओलंपिया चैंपियन हो सकते थे।
लेकिन उस टाइम पे मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन में या बॉडी बिल्डिंग में इतना ज़्यादा पैसा नहीं था जो उस गेम के लिए वो ज़्यादा जाते। उन्हें वैसे भी मूवीज़ ही करनी थी, उनका एम यही था कि वो बॉडी बिल्डिंग से एक अच्छा खासा नाम बना के मूवीज़ की तरफ जाएं। जब उन्हें ये ऑफ़र मिला तो उन्होंने, मैं ये नहीं कह रहा कि उन्होंने ये गलती करी कि वो मूवीज़ की तरफ गए, वो टेन टू ट्वेल्व टाइम भी मिस्टर ओलंपिया हो सकते थे, बट उन्होंने उस टाइम पर बिल्कुल सही किया क्योंकि जिस चीज़ में उन्हें सबसे ज़्यादा प्रॉफिट और बेनिफिट दिख रहा था उन्होंने वही काम किया, जिसकी वजह से शायद मैक्सिमम लोग उन्हें पसंद करते हैं, क्योंकि वो एक one of the successful body builder रह चुके हैं जिन्होंने बहुत ही अच्छा नाम, पैसा और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इज्जत भी कमाई बॉडी बिल्डिंग में। सबसे ज़्यादा इज्जत के साथ जिसका नाम लिया जाता है आज की डेट में वो Arnold Schwarzenegger हैं, जिन्होंने बहुत सारा पैसा भी कमाया लेकिन अपनी बॉडी को भी उस स्टेट तक रखा जिससे कि वो अपने जो मिस्टर ओलंपिया टाइटल है वो कम बैक करके 1980 में भी मूवीज़ बनाने के बावजूद 1975 में वो जब वो चले गए थे उसके बावजूद भी जब वो 1980 में वापस आए तो उन्होंने अपना टाइटल दोबारा से रिटेन किया और फ्रैंको कोलम्बो और फ्रैंक जेन को बीट करके उन्होंने वो कॉम्पिटिशन जीता था। तो इसीलिए वो लेजेंड ऑफ ऑल टाइम है। बट अगर हम ओवरऑल बात करें तो Ronnie Coleman से बेहतर आज तक कोई भी बॉडी बिल्डर नहीं आया, क्योंकि उन्होंने अपनी बॉडी की जो स्ट्रेंथ थी, बॉडी का जो प्लस पॉइंट था उसको साइड रखकर उनका जो वर्क एथिक था, जिसकी वजह से वो आज की डेट में इस तरीके की जिन्हों जो उन्होंने 2004 या 2005 में अपनी बॉडी शो करी थी, जो उन्होंने मसल मैच्योरिटी शो करी थी, वो शायद आज तक कोई भी और बॉडी बिल्डर शो नहीं कर पाया। उन्होंने यहाँ तक कि अपना एक एक जॉइंट्स का जो ऑपरेशन है, उनकी कितनी सारी सर्जरीज हुई, लेकिन फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी और 8 टाइम अपना मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन टाइटल जीता। तो मुझे तो ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम अगर मैं कहूँ तो Ronnie Coleman ही मुझे लगते हैं। उसके बाद अगर कहा जाए तो Arnold Schwarzenegger बिल्कुल लेजेंड हैं, क्योंकि उन्होंने उस टाइम पे बॉडी बिल्डिंग को उठाया जिस टाइम पे बॉडी बिल्डिंग को कोई ज़्यादा मानता नहीं था। बहुत Ronnie Coleman भी आर्नोल्ड के फ़ैन है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि Ronnie Coleman आर्नोल्ड से थोड़ा ऊपर है। आप लोगों को क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। जो Ronnie Coleman को पसंद करते हैं वो भी बताना, जो आर्नोल्ड को पसंद करते हैं वो भी बताना। मैं आप दोनों का रिव्यू देखना चाहता हूं। उसके बाद मैं इन दोनों के ऊपर एक सिंपल एक अलग अल्टरनेट वीडियो बना दूंगा जिसमें इन दोनों के जो लाइफ जर्नी है वो आप देख सके और एंजॉय कर सके। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। Thanks for watching. जय हिंद।